हाय फ्रेंड्स, मैं गुंजन पांडे। मैं आपको सिखाऊंगा कि बाहर के खाने जो भी होते हैं उसे हम अपने घर पे कैसे बना सकते हैं। इसके लिए आप मेरा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को पूरा देखिएगा। तो आज हम बनाएंगे दिल्ली की फेमस Raj kachori chaat. और ये Kachori चाट बनाने के लिए हमें चाहिए ये सारे इंग्रेडिएंट्स। और प्रोसेस शुरू करने से पहले एक बार फिर से आपसे निवेदन है कि मेरे चैनल पे अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और लाइक का बटन ज़रूर दबाइएगा। तो करते हैं स्टार्ट। सबसे पहले एक बड़े बर्तन में एक कप मैदा लेंगे, उसके बाद आधा कप सूजी लेंगे उसमें, उसके बाद हम इसमें डालेंगे एक चौथाई चम्मच बेकिंग सोडा और आधा चम्मच नमक। उसके बाद हम इन सबको अच्छी तरीके से मिला लेंगे। Kachori को ज़्यादा समय तक खस्ता रखने के लिए हम इसमें मिलाएंगे पाँच चम्मच घी और अच्छी तरीके से घी मिला लेंगे, क्योंकि इसके बाद Kachori आपकी बहुत ही खस्ता बनेगी। जब घी अच्छे से मिल जाए तो हम इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी मिलाकर इसका एक अच्छा डो बना लेंगे। और डो जो है ये ध्यान रखना है कि वो ना ज़्यादा कड़ा होना चाहिए और ना ही ज़्यादा सॉफ्ट होना चाहिए। मैदे को हमेशा इस तरीके से खींचना चाहिए जिससे उसमें लचीलापन पैदा हो। अब हम इस डो को 20 मिनट के लिए साफ़ कपड़े से ढक कर रख देंगे और 20 मिनट बाद इस डो को निकाल के फिर से एक बार गूँथ लेंगे। अब इससे हम बनाएंगे छोटी-छोटी लोई पूड़ी के आकार की और इसे पूड़ी के आकार में बेल लेंगे। हाँ, एक ध्यान देने वाली बात है कि इसको ज़्यादा पतला ना बेलें, क्योंकि इसे फूलना भी है और इसमें स्टफिंग भी करनी है। के लिए तेल ज़्यादा गर्म रखेंगे और इसको हाई हीट पे ही तला जाएगा। जब पूरी एक तरफ से अच्छे से ब्राउन हो जाए तब इसे पलटेंगे और दोनों तरफ से इसे गोल्डन ब्राउन हम कर लेंगे। उसके बाद हम इसे निकालेंगे। देखिए पूड़ी कैसे फूल गई है। और सेम इसी प्रोसेस से बची हुई सभी पूड़ियों को तल लेंगे। इसके बाद चलेंगे हम नेक्स्ट प्रोसेस में, फिलिंग के प्रोसेस में। तो सबसे पहले पूड़ी को ऊपर से तोड़ लेंगे और उसमें हम डालेंगे बॉयल किए हुए और कटे हुए छोटे-छोटे टुकड़ों में आलू। इसके बाद हम इसमें डालेंगे बॉयल मूंग और चना। इसके बाद हम डालेंगे इसमें हरी चटनी इसके ऊपर, फिर उसके बाद से टैमरिंड चटनी, उसके ऊपर से दही, मीठी दही, उसके बाद से इसमें डालेंगे फाइनली चॉप्ड अनियंस, इसके ऊपर हम डालेंगे सेव भुजिया, उसके ऊपर थोड़ी सी रेड चिली पाउडर और थोड़ा सा नमक डाल देंगे इसके ऊपर। उसके बाद हम इसके ऊपर डालेंगे चाट मसाला पाउडर चटपटा बनाने के लिए, और थोड़ा सा जीरा पाउडर और थोड़ा सा सॉस, टोमेटो सॉस और थोड़ा सा धनिया। और खूबसूरत बनाने के लिए अनार के दाने इसके ऊपर डाल देंगे।
और इसी पूरे प्रोसेस को एक बार फिर से डबल फिलिंग कर देंगे ताकि और खाने में ज़्यादा अच्छा लगे आपको। आप फीलिंग अपने हिसाब से कस्टमाइज़ कर सकते हैं, जैसा आपको पसंद हो खाने में उतनी फीलिंग कर देंगे, क्योंकि जितना फीलिंग अच्छा रहेगा उतना ही ये खाने में अच्छा लगेगा हमें। पेश है आपके सामने बिल्कुल बाजार जैसी खस्ता और चटपटी Raj kachori, ये मेरी गारंटी है आपके लिए। तो जी नमस्कार, मिलते हैं अगले वीडियो में।